तो जी हाँ फ्रेंड, वोटर लिस्ट को डाउनलोड करने के साथ साथ एक चीज़ और आप जो है सीखेंगे, इसमें आपको ध्यान रखना होगा कि जिन व्यक्ति, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं कि जिनका वोटर लिस्ट से नाम कट जाता है, तो वो भी आप कैसे चेक कर पाएंगे, क्योंकि आप हो सकता है आप ढूंढते रहें लेकिन आपका नाम वोटर लिस्ट से कट चुका होगा। तो ये चीज़ भी सीखेंगे और साथ ही अपने अपने क्षेत्र के, अपने फैमिली मेंबर के, अपने गाँव के लोगों की वोटर लिस्ट को आप कैसे चेक करेंगे कि उसमें नाम है या नहीं है, बाकायदा पूरी लिस्ट आपको निकालना सिखाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको दिखाते हैं।
यहाँ पर आपको सर्च करना है voter list, V O T E R L I S T, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर वोटर लिस्ट आपको लिखने के बाद उसके बाद स्पेस देना है। उसके बाद आपको लिखना है C E sorry C E O, ठीक है ना। उसके बाद स्पेस, अब आप किस राज्य के हो आपको वो टाइप कर देना है। जैसे अगर मैं उत्तर प्रदेश की देखना चाहूँ तो मैं यूपी सर्च कर लूँगा। अगर आप पंजाब, बिहार, राजस्थान, जितने भी कोई भी प्रदेश है आप जिसकी भी देखना चाहें लास्ट में आपको वो सर्च कर लेना है। उसके बाद जैसे ही आप इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, सबसे पहले जहां पर आपको सीईओ लिखा दिखे उसी वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे उस पर तो इस तरीके से ओपन होगी। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट करने की आएगा ऑप्शन। देखिए यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ से हम जिला सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका जिला है वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर कुछ देर बाद ये प्रोसेस चलेगी। उसके बाद यहाँ पर आपको आएगा आपका ब्लॉक सेलेक्ट करने के लिए, यानी कि आपका जो निर्वाचन क्षेत्र लगता है ज़िले के अंतर्गत, आपको वो सिलेक्ट करने के लिए आएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको शो वाला जो ऑप्शन नज़र आ रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे कुछ इस तरीके से आपके जो भी जितने भी उस निर्वाचन क्षेत्र के अंतर्गत जितने भी मतदान बूथ होंगे वो सारे यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। उनके गांव के नाम भी यहाँ पर लिखे होंगे। जैसे यहाँ पर देखिए ये पूरी डिटेल्स यहाँ पर लिखी हुई है, लेकिन एक बूथ पर इतने गांव तो नहीं होंगे, बहुत सारे गांव होंगे। तो यहाँ पर आप देखिए नीचे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर नंबर एक, अभी ये एक नंबर ओपन हुआ है। जैसे ही अगर आपका गाँव का नाम यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है तो आप इसको क्या कीजिएगा, आप इसको यहाँ से जाकर के इस दूसरे नंबर वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कीजिएगा तो ये और गांव आ जाएंगे। इस तरीके से तीसरा नंबर, चौथा नंबर, पांचवा नंबर, छठा नंबर, इस तरीके से ये पूरे दस तक है, ठीक है ना। तो दस से भी ज़्यादा होंगे। तो ये जितने भी, जैसे एक जिला में यहाँ पर दो, जैसे यहाँ ललितपुर में दो विधानसभा सीटें हैं, तो एक विधानसभा सीट में जितने भी यहाँ पर जो पोलिंग बूथ होंगे वो सारे यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने गांव का सिलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मेरा यहाँ पर एक नंबर पर मैं यहाँ पर देखता हूँ, तो यहाँ पर तो यहाँ पर आपका जो भी पोलिंग बूथ है उस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप उस इस व्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जो भी आपका पोलिंग पोलिंग बूथ लग रहा हो, जैसे ही आप उस व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास इस तरीके से ऑप्शन आएगा। यहाँ पर एक कैप्चर कोड जो आपको दिख रहा है ये आपको यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद आपको व्यू एंड डाउनलोड का जो ऑप्शन नज़र आ रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा।
जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे ये पूरी जो है लिस्ट आ चुकी है। इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरी लिस्ट है। ये नीचे पोलिंग बूथ की लोकेशन दिखाई देगी। उसके बाद ये आप देख सकते हैं ये यहाँ पर जो है पूरी लिस्ट निकल आती है। लेकिन आपको एक चीज़ में यहाँ पर ध्यान रखना है, जैसे यहाँ पर एक ऑप्शन नज़र आ रहा है, इस वाले कैंडिडेट पे ये लिखा हुआ है डिलीटेड। तो यानी कि इस डिलीटेड का मतलब ये है कि इस व्यक्ति को इस वोटर लिस्ट से इसका नाम हटा दिया गया है। तो जिनका भी ये लिखा दिखाई दे तो समझ लीजिए उनका वोटर लिस्ट से नाम प्रेजेंट में अभी हट चुका है। तो इस तरीके से आप अपना यहाँ पर नाम भी आपको ढूंढना ही पड़ेगा। तो यहाँ से आप अपनी वोट नाम से वोटर लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और अपना नाम यहाँ पर देख सकते हैं।
तो फ्रेंड, कैसी लगी आपको ये जानकारी? लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप ऐसे ही हमारे वीडियो पाते रहना चाहते हैं तो नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको सब्सक्राइब करके बगल में घंटी आएगी उसके ऑल के नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक कर दिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.